So, well, in this video, we are going to study about the article number 1.4 of NCERT and the name of the article is Fundamental Forces in Nature. तो नेचर में Fundamental Forces क्या-क्या हो सकते हैं, तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, हमारे पास अभी तक एक, एक आइडिया है, एक धारणा है कि force हमने देखा कहाँ कहाँ है। तो force को समझने के लिए हम देखते हैं कि हम, आ, force जो है वो चीज़ों को धक्का देने के लिए या चीज़ों को खींचने के लिए, चीज़ों को ले जाने के लिए या चीज़ों को फेंकने के लिए या चीज़ों की शक्ल बिगाड़ देने के लिए या चीज़ों को जोड़ने के लिए, मेक करने के लिए, ब्रेक करने के लिए काम आता है। एक और धारणा है कि यदि फॉर एग्जांपल कि आपने इम्पैक्ट ऑफ force को समझना हो, कि force का आप, आपने force को फील करना हो, तो हम यूँ कहें कि जब कोई एक मूविंग ऑब्जेक्ट होता है ना, वो किसी चीज़ के ऊपर स्ट्राइक करता है, हिट करता है उसको, जैसे एक बॉलर जो है वो बॉल करता है और बैट्समैन उसको हिट करता है, या बैट्समैन हिट करता है तो फील्डर के हाथ में चोट लगती है। तो ऐसे इम्पैक्ट ऑफ force को समझा जा सकता है। या कई बार आप ऐसा होता है कि आप झूले में बैठे होते हैं, हिंडोले में बैठे होते हैं, तो आप वहाँ भी इम्पैक्ट ऑफ force को फील कर सकते हैं। या आप पानी में जब तैर रहे होते हैं तो उस टाइम भी आप जब बाजुओं से पानी को पीछे की ओर खींचते हैं तो इम्पैक्ट ऑफ force को आप समझ सकते हैं। जो करेक्ट धारणा है, यदि मान लो हम इन उदाहरणों से चलें कि force क्या चीज़ होती है, तो ऐसे एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। It is, it is not that easy to explain the, the term force in scientific, uh, scientific, uh, language में यदि हम कहें तो इतना आसान नहीं है। तो सबसे पहले इसके लिए सबसे, अ, जो राइट डेफिनेशन के लिए, जो राइट नोशन है उसके लिए ट्राई किया एरिस्टोटल ने, पर वो उनकी जो अवधारणा जो दी उन्होंने force के बारे में वो गलत साबित हुई। उसके बाद आइजैक न्यूटन ने, अ, अपने फंडामेंटल लॉज ऑफ मोशन के थ्रू एक करेक्ट नोशन दिया, और वो जो करेक्ट नोशन ये है कि देखिए आपके पास दो मासेज हैं, एक मास है एम वन और दूसरा कोई मास है एम टू, और ये जो दोनों मासेज हैं एक दूसरे के सेंटर से आर यूनिट दूर हैं, ठीक है। तो ये लॉ ऑफ ग्रेविटेशन ये कहता है कि ये जो दोनों मासेज होंगे वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, और वो force कितना होगा, उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, वो होगा प्रोडक्ट ऑफ द मासेस। दो मासेस जितने भी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये पाँच किलोग्राम है और ये दस किलोग्राम है, तो पाँच को दस से गुणा कर दीजिए, this is the product of the masses. और यदि फॉर एग्जांपल कि ये एक दूसरे से दो मीटर दूर हैं तो नीचे दो का स्क्वायर कर दीजिए। ये इसका मीनिंग है कि ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। F is equal to G, this is the gravity, uh, gravitational constant and this is the product of the two masses और दो एक दूसरे से जितने दूर हैं उसका आप स्क्वायर कर दीजिए, square of the distance between the two. This force is a central force is always attractive in nature. आगे यदि हम चलें तो फोर्सेस जो मैक्रोस्कोपिक वर्ल्ड की हम बात करें, मैक्रोस्कोपिक वर्ल्ड का मतलब है जो आपको नंगी आँखों से जो संसार दिख जाता है, हम पास सबसे पहले उसकी बात करते हैं। तो ग्रेविटेशनल force की जैसे अभी हमने चर्चा की कि ग्रेविटेशनल force दो मासेस के बीच में लगता है, ऐसे ही आप मस्कुलर force के बारे में जानते हैं। फॉर एग्जांपल आप डंबल्स को उठा रहे हो तो आपके मसल्स जो हैं वो रोल प्ले करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं, आप एक डंबल को उठा रहे हैं, ये डंबल उठा रहा है कोई व्यक्ति और इसके जो मसल्स हैं आप देखिए ज़रा यहाँ, आ, ये ये देखिए, ये मसल्स जो हैं वो अपना रोल प्ले कर रहे हैं इसको उठाने में। ये देखिए मस्कुलर शेप जो है वो किस तरीके की बन रही है। सो मस्कुलर force के बारे में आप जानते हैं। इसके बाद आप देखें कि contact force between the two bodies, ये देखिए ये दो बॉडीज़ हैं, ये कोई अलमीरा है और ये एक सरफेस है, और यहाँ अलमीरा और सरफेस के बीच में एक कांटेक्ट है। जैसे कोई जेंटलमैन इस अलमीरा को धक्का दे रहे हैं ना फॉरवर्ड डायरेक्शन में, तो ये जो मोशन है, ये जो सरफेस है, इसके फॉरवर्ड मोशन को अपोज कर रहा है। ये जो दो तहों के बीच में लगने वाला जो force होता है उसको हम कॉन्टैक्ट force, और यदि हम एलेबोरेटिव वे में कहें तो इसको हम force ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। अगला पार्ट है जो फोर्सेस आपने अपने डेली लाइफ में देखे हैं कि जब आप एक स्प्रिंग को दबाते हैं, आप बच्चा लोग जब कोई एक टिच टिच वाला पेन लेते हैं तो आप कभी उसको दबाते हैं, कभी आप छोड़ते हैं, दबाते हैं तो छोड़ते हैं, तो उसमें ना एक स्प्रिंग, जैसे फॉर एग्जांपल वो इक्विलिब्रियम पोजीशन में कुछ नॉर्मल पोजीशन में ऐसे होता है, जब आप पेंसिल को प्रेस करते हैं तो आपकी, आपका जो स्प्रिंग है वो कंप्रेस होता है, तो एक्सटर्नल force ऐसे लगता है अंदर की ओर, तो स्प्रिंग force जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में, जिसको हम रिस्टोरिंग force भी कहते हैं कि वापस उसको आ, यहाँ लाने में की कोशिश करता है। या आप ऐसा करते हैं स्प्रिंग को आप बाहर की ओर खींचते हैं तो स्प्रिंग force उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में काम करता है और दोबारा फिर से इक्विलिब्रियम पोजीशन में आने की कोशिश करता है, तो इसको हम स्प्रिंग force बोलते हैं। ऐसे फोर्सेस भी आपने देखे हैं। अगले पॉइंट के हम चौथे पॉइंट की आप बात करें तो ये देखिए एक अलमीरा है और यहाँ कोई एक जेंटलमैन जो है वो इस अलमीरा को एक रस्से के साथ बांध कर ऐसे खींच रहा है। सो आप यहाँ देखें कि इस ना रस्से के ऊपर एक force लगेगा, इसके अप्लाइड force है ऑपोजिट डायरेक्शन में, और धागे पर लगने वाला या रस्से पर लगने वाले force का नाम टेंशन हो जाता है। ये इसके यूनिट तो न्यूटन ही रहेंगे, बट जब ये धागे में लगता है तो इसी का नाम टेंशन हो जाता है। फिर हम अगले स्टेप में, फिफ्थ स्टेप में चलते हैं, जो force और आपने अपने लाइफ में देखा होगा, अपने सराउंडिंग में देखा होगा कि आप ऐसा करिए कि आप एक टब ले लीजिए, जैसे ये एक टब है, इस टब में आपने कोई ऑब्जेक्ट है वो ऐसे डाल दिया है, इस ऑब्जेक्ट को आपने यहाँ इस टब में डाल दिया। अब आप ये देख रहे हो कि जो ऑब्जेक्ट है ना वो इसके बीच में तैर रहा है। अब एक ऑब्जेक्ट है जिसका कोई मास एम है तो उसका वेट भी होगा, फिर भी ये वेट, इतने वेट वाला जो ऑब्जेक्ट है वो कैसे तैर सकता है यदि इसको कोई सहारा ना हो। तो जो ये तैरने में जो force काम करता है, फ्लूइड जो लगाता है, उसको हम बॉयंट force बोलते हैं। तो this is another kind of force. तो आप कभी भी किसी तैरती हुई चीज़ को, फ्लूइड में तैरती हुई चीज़ को देखें तो आप ये कह सकते हैं या समझ सकते हैं कि ये बॉयंट force की वजह से तैर रही है, राइट। तो बॉयंट force जब वेट ऑफ the object के बराबर होता है तब तक चीज़ तैरती रहती है। इसके बाद आपका कि कुछ और forces के साथ भी सामना होता है। एक और force होता है विस्कस force. तो सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि विस्कस force कब काम करता है। मतलब देखिए, आप एक सॉलिड बॉडी को ले लीजिए और सॉलिड बॉडी को जब आप एक फ्लूइड में डाल देते हैं तो फ्लूइड का मीनिंग समझ लीजिए, फ्लूइड क्या होता है। फ्लूइड वो चीज़ होती है जो फ्लो कर सकती है। तो हवा भी फ्लो कर सकती है और बाकी पानी फ्लो कर सकता है, ऑयल फ्लो कर सकता है। तो जो भी चीज़ें फ्लो कर सकती हैं उसको फ्लूइड बोलते हैं। तो जब एक सॉलिड फ्लूइड के कांटेक्ट में आता है ना, तो एक अपोजिंग force काम करता है। ऐसे जैसे ये तहें जो हैं वो फ्लूइड के कांटेक्ट में आएंगी तो एक अपोजिंग force काम करता है, इसको हम विस्कस force बोलते हैं। तो सिंपली आप ये समझें, जब भी कोई सॉलिड मास फ्लूइड के कांटेक्ट में आएगा या ये दो दो फ्लूइड्स की लेयर्स में भी काम करता है विस्कस force, तो इसको हम ऐसे तरीके से समझ सकते हैं। और आगे हम फिज़िक्स के सिलेबस में इसको आगे आगे भी पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, ये देखिए हमने force इन रोप भी पढ़ लिया और force of buoyancy पढ़ लिया, विस्कस force पढ़ लिया when the solids are in contact with the fluids. इसके बाद हम दो चीज़ें और देखते हैं, force due to pressure of the fluid and force due to surface tension. तो इसके लिए हम आपको ब्लैक बोर्ड पर लेके चलते हैं। देखिए, जब आप ये कोई बॉल है और इस बॉल के अंदर आपने कोई फ्लूइड डाला हुआ है, यदि आप अपने हाथ से ज़ोरदार तरीके से इसको प्रेस करते हैं, बाहर से प्रेशर जनरेट करते हैं, तो इसके अंदर वाला जो फ्लूइड होगा वो इस कंटेनर की दीवारों के ऊपर एक force जनरेट करेगा, जिसकी वजह से ये फट भी सकता है। तो आप इस force को ऐसे ले सकते हैं, जैसे ये जो force होगा वो का जितना आप प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं, प्रेशर इनटू एरिया, इसको हम डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं। और एक force और है जिसको हम बोलते हैं वो सरफेस टेंशन। मतलब जब एक फ्लूइड आपके पास होता है तो उसके ना सरफेस के ऊपर एक तनाव बना रहता है और उस तनाव की वजह से कई कई बार आपने देखा होगा जो बच्चे गाँव में पशु चराते हैं।
तो ना तालाब में पानी ऐसे पड़ा होता है, उस सब पानी के, के जो लेयर्स होती है उसमें आप देखते हैं छोटे-छोटे जीव ना इस सरफेस के ऊपर सीधे चलते हैं, जैसे मॉर्निंग इवनिंग वॉक आप लोग सड़क पर करते हैं। So this is also, this is only possible because of the property of surface tension. So इस तरीके के जो फोर्सेस आपने पढ़े हैं, अब हम आगे चलते हैं कि आ, ये जो फोर्सेस है मैक्रोस्कोपिक वर्ल्ड के हैं, बट जो हमारा वर्ल्ड है कुछ संसार हमें दिखता है और कुछ संसार हमें दिखता नहीं है। तो जो हमें संसार नंगी आँखों से नहीं दिखता है उसमें भी कुछ फोर्सेस एग्जिस्ट करते हैं और उस संसार को हम बोलते हैं माइक्रोस्कोपिक वर्ल्ड। तो अब हम माइक्रोस्कोपिक डोमेन की बात करते हैं कि उस डोमेन में किस तरह के फोर्सेस एग्जिस्ट करते हैं। देखिए, आपके पास ना चार्ज बॉडीज़ होती हैं, तो यदि आपके पास चार्जेस हों वो कभी दोनों सेम हो सकते हैं, जैसे पॉजिटिव पॉजिटिव हो सकते हैं, तो सेम चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करते हैं बाहर की ओर, या एक पॉजिटिव हो सकता है और एक नेगेटिव हो सकता है जो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो इनके बीच में जो लगने वाला अट्रैक्टिव या रिपल्सिव force जो होता है ना, उसको हम इलेक्ट्रिक force बोलते हैं। ये माइक्रोस्कोपिक डोमेन का होगा जो आपको नंगी आँखों से नहीं दिखने वाला। उसके बाद आपने मैग्नेट, चुंबक को आपने देखा होगा, तो चुंबक में ना एक साउथ पोल होता है और एक नॉर्थ पोल होता है, यहाँ साउथ पोल और ये नॉर्थ पोल। तो आप एक चुंबक की पट्टी को ऐसे ले लें, यदि आप इसके ऑपोजिट पोल्स को एक दूसरे के नज़दीक लाएँगे तो ये अट्रैक्ट करेगा। यदि सेम पोल को आप नज़दीक लेके आएँगे, जैसे ये साउथ हो गया, नॉर्थ हो गया, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, जब सेम पोल एक दूसरे के नज़दीक आएँगे तो वो रिपेल करेंगे। तो इनके बीच लगने वाला जो force होता है उसको हम मैग्नेटिक force बोलते हैं। ऐसे ही आपने पढ़ा होगा, अभी केमिस्ट्री में आपको पढ़ा दिया गया होगा कि एक एटम होता है, या आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा कि एटम के अंदर ना एक न्यूक्लियस नाम की चीज़ होती है और उसके किनारे ऑर्बिट्स होते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो चक्कर लगाते रहते हैं। तो अभी हम तो सिर्फ फोकस करेंगे कि एटम के जो सेंटर में, ये देखिए हम एटम की बात करते हैं, एटम के अंदर जो होता है ना वो एटम का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा, इसमें प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है, प्रोटॉन होगा, न्यूट्रॉन होगा, यहाँ प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ऐसे हम लगा देते हैं। इसमें प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच force लगता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में लगता है, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन के बीच में लगता है। तो इन न्यूक्लियॉन्स के बीच में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का इकट्ठा नाम होता है न्यूक्लियॉन्स। इन न्यूक्लियॉन्स के बीच में लगने वाले force को हम न्यूक्लियर force बोलते हैं, जो strongest force in the nature होता है, जिसको डिटेल में हम आगे पढ़ने वाले हैं।
अच्छा, एक और बात हो सकती है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक एटम है, मैं एग्जांपल के लिए ए मार्क कर देता हूँ, एक आपके पास एटम है बी, तो इन दो एटम्स के बीच में लगने वाले force को इंटर एटॉमिक force बोलते हैं। इंटर का मतलब आप समझते हो ना, बीच में, और एटम, दो एटम है, उन एटम्स के बीच में लगने वाले force को हम इंटर एटॉमिक force बोलते हैं। ऐसे ही दो मॉलिक्यूल्स, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक वाटर मॉलिक्यूल है और ये एक वाटर मॉलिक्यूल है, तो दो मॉलिक्यूल्स जो यदि कुछ डिस्टेंस अपार्ट हैं तो इनके बीच में लगने वाले force को हम इंटर मॉलिक्यूलर force का नाम देते हैं। इसके साथ हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमने दिया कि देखिए हमने ना तरह-तरह के forces के बारे में अभी बात की, मस्कुलर force हो गया, कॉन्टैक्ट force हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक force हो गया एंड न्यूक्लियर force हो गया, तरह तरह के forces के बारे में हमने बात की, फ्रिक्शनल force हो गया, force due to pressure हो गया, बॉयंट force हो गया, विस्कस force हो गया। सवाल ये है कि क्या ये सब forces जो हैं वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के हैं, क्या ये बिल्कुल एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, या ये कहीं से ड्राइव होते हैं, राइट। ड्राइव होने का मतलब हम आपको ऐसे बताते हैं कि देखिए ईंट अपने आप में एक ईंट जो होता है ना मकान की, वो अपने आप में एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है, और यदि आप ईंट से, उसी ईंट का आप इस्तेमाल करके स्कूल बना लेते हैं, कोई घर का भवन बना लेते हैं, लाइब्रेरी बना लेते हैं, ऑफिस बना लेते हैं, होटल बना लेते हैं, अलग-अलग शेप की आप चीज़ें कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, बट बेसिक जो उसका यूनिट जो रिपीट होता है उसको ईंट बोलते हैं, राइट। इसी तरीके से हमने देखना है कुछ Fundamental Forces होते हैं जिनकी वजह से जिन forces को मैंने अभी आपको पढ़ाया है वो forces जनरेट होते हैं, उनको हम बोलते हैं Fundamental Forces। तो ये जो Fundamental Forces हैं ये लगभग चार तरीके के अभी तक हमें पता है। At present stage our understanding we know four fundamental forces in nature. चार की हमारे हमें अभी तक जानकारी है, और जो बाकी forces हमने जिनकी अभी तक बात की है ये सब इनसे ड्राइव हो जाते हैं। तो हमने अभी पढ़ा ग्रेविटेशनल force के बारे में और इसको डिटेल में हम पढ़ने भी वाले हैं। उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक force, और तीसरा force है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर force, और चौथा force है वीक force। इनके बारे में अभी हम वन बाय वन डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। आ, इसी के साथ अभी मैं वीडियो को इसको क्लोज करता हूँ। Thank you very much.